Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के बारे में जो हाल ही में संपन्न हुआ है। ब्रिक्स देशों का शिखर सम्मेलन दक्षिण अफ्रीका के Johannesburg में आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन में छह नए सदस्य देशों को ब्रिक्स में पूर्ण मेंबर के रूप में आमंत्रित किया गया है। ये नए देश जनवरी 2024 से ब्रिक्स के नए सदस्य बन जाएंगे। ब्रिक्स समूह ने अर्जेंटीना, मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात को नए पूर्ण मेंबर के रूप में आमंत्रित किया है। अब हम देखेंगे इस प्रक्रिया में भारत की क्या भूमिका रही। दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति रामफोसा ने भारतीय प्रधानमंत्री Narendra Modi, चीनी राष्ट्रपति Xi Jinping और और ब्राजील के राष्ट्रपति लुइस इनासियो लूला दा सिल्वा के साथ एक संयुक्त मीडिया ब्रीफिंग में इसकी घोषणा की। ब्रिक्स लीडर्स रिट्रीट के दौरान नए सदस्यों को शामिल करने पर चर्चा की गई। नए सदस्यों को शामिल करने में भारत ने अहम भूमिका निभाई है। शामिल हो रहे सभी देशों के साथ भारत के अच्छे संबंध हैं। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ब्रिक्स बैठक में शामिल नहीं हुए। उनकी जगह रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने भाग लिया। इन सब पर भारत का क्या पक्ष रहा तो बैठक के दौरान भारतीय प्रधानमंत्री Narendra Modi ने विश्वास व्यक्त किया कि ब्रिक्स नए सदस्यों के साथ ब्लॉक के सहयोग में नई गति और नई ऊर्जा का संचार करने में सक्षम होगा। उन्होंने कहा कि भारत के नए ब्रिक्स सदस्यों के साथ बहुत गहरे और ऐतिहासिक संबंध रहे हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने सफल शिखर सम्मेलन के लिए रामफोसा को बधाई भी दी और कहा कि भारत ने हमेशा ब्रिक्स सदस्यता के विस्तार का पूरा समर्थन किया है। अब हम बात करेंगे कि ब्रिक्स में शामिल होने के लिए कितने देशों ने आवेदन दिया। तो ब्रिक्स में शामिल होने के लिए दुनिया के कई विकासशील देशों ने आवेदन किया था। तेईस देशों ने ब्रिक्स में शामिल होने के लिए अर्जियां दी थी, लेकिन इन देशों में अर्जेंटीना, मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात ही मजबूत दावेदार बनकर उभरे। अब हम बात करेंगे ब्रिक्स के बारे में। ब्रिक्स उभरती अर्थव्यवस्थाओं ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका का एक समूह है, जिसमें शुरू में दक्षिण अफ्रीका शामिल नहीं था, तब यह ब्रिक के नाम से जाना जाता था। वर्ष 2001 में तत्कालीन गोल्डमैन सैक्स के मुख्य अर्थशास्त्री जिम ओ नील द्वारा एक शोध पत्र में इसका जिक्र किया गया था, जिसमें ब्राजील, रूस, भारत और चीन की विकास क्षमता को रेखांकित किया गया था।
इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.